स्वराज पार्टी। तो स्वराज पार्टी के जो है ना स्थापना जो है कब किया गया था? तो मार्च उन्नीस सौ तेईस में। कब किया था जी? मार्च उन्नीस सौ तेईस में। कौन किए थे भाई साहब? तो चितरंजन दास और मोतीलाल। कौन किए थे जी? चितरंजन दास और क्या जी? मोतीलाल। कहाँ किए थे? तो इलाहाबाद में। तो स्वराज पार्टी के जो मांग है, ये स्वराज पार्टी जो स्थापना है मार्च उन्नीस सौ तेईस में होता है। किनके द्वारा किया जाता है? तो भाई साहब चितरंजन दास और क्या जी? मोतीलाल के द्वारा। कहाँ किया जाता है? तो इलाहाबाद में। फिर इसका उद्देश्य क्या था? स्वराज पार्टी बनाने का क्या उद्देश्य था? तो भाई साहब विधान परिषदों में चुनाव लड़ना, विधान परिषद क्या है जी? चुनाव लड़ना, और चुनाव लड़कर उसमें मतलब कोई विधायक बन जाना, उसके बाद जो अंग्रेजों की जो नीति है उसके खिलाफ उसके बाद क्या करना, वार करना। तो है क्या विधान परिषद के चुनाव में अगर मान लीजिए कि कोई भारतीय इंडियन जो है जीत जाता है, तो जीतने के बाद क्या हो जाएगा, उस चीज का उस एरिया का एक मतलब मुख्य अध्यक्ष हो जाएगा, कोई प्रधान हो जाएगा। अब प्रधान हो तो उसके पास थोड़ा पावर आ जाएगी और उसी पावर का उपयोग क्या करेगा, अंग्रेजों के विरुद्ध वो करेगा। ठीक है, तो स्वराज पार्टी में कोई दिक्कत है कि स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? मार्च उन्नीस सौ तेईस में। किनके द्वारा किया गया था? मोतीलाल और क्या जी, चितरंजन दास जी के द्वारा इलाहाबाद में किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था? विधान परिषदों में चुनाव को में भाग लेना और चुनाव में से जीतकर अंग्रेजों का विरोध करना। ठीक है, अब देखिए है क्या सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये आपके टेंथ एग्जाम में बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है, एक असहयोग और एक सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, तो है क्या सविनय अवज्ञा आंदोलन सबसे पहले बताया जाए उन्नीस सौ तीस से लेकर चौंतीस तक चला था। कब जी? उन्नीस सौ तीस से क्या जी, उन्नीस सौ चौंतीस तक चला था। अब देखिए है क्या कि मतलब इसमें ये आंदोलन क्यों चलाया गया? तो हुआ क्या कि गांधी जी ने ना इरविन के उस समय जब आपका मतलब जो आंदोलन चला, तो सुनिएगा ध्यान से, गांधी जी ने क्या किया ना जी कि इरविन के पास, मतलब इरविन उस टाइम हेड थे, ठीक है, तो इरविन के पास ग्यारह सूत्री मांगे रखी। उस ग्यारह सूत्री मांगे में क्या था कि भाई साहब की जो मतलब सेना है, उन सेना के खर्चा जो है उस खर्चा को कम कीजिए, फिर जो मतलब आपने जो नियम कानून लगाए हो रॉलेट एक्ट वगैरह वगैरह उसको पूर्ण रूप से हटाइए, अनेकों तरह का ऐसे मतलब उन्होंने जो मतलब कर और था, फिर टैक्सों में कमी की जाए, ऐसे कर कर उन्होंने कहा कि ग्यारह सूत्री मांगे रखी। लेकिन इरविन ने ना उसका कोई रिप्लाई नहीं किया, उसका कोई बातें ध्यान ही नहीं दिए। तो गांधी जी ने क्या किया कि अच्छा ऐसा बात है, तो उसने उन्होंने क्या किया कि मतलब आंदोलन को और ही बड़े पैमाने पर करने के लिए एक साबरमती आश्रम था, क्या था जी, साबरमती क्या जी आश्रम था, वहीं से आंदोलन को स्टार्ट किए। स्टार्टिंग में इसमें अठहत्तर लोग होते हैं, कितने होते हैं जी, अठहत्तर लोग। लेकिन आगे चलकर भाई साहब इसमें लाखों लोग शामिल हो जाते हैं। अब इरविन घबरा जाता है, इरविन क्या था जी, घबराता है कि भाई साहब ये बहुत बड़ी जनसंख्या है, किसी पे वार करेगी तो खत्म कर देगी, ठीक है। तो अब गांधी, अब इरविन जो है ना, अब उसका दिमाग काम नहीं कर रहा था इरविन का, तो इरविन ने क्या किया कि गांधी जी से मुलाकात किया सबसे पहले अकेले में।
अब गांधी से बोला समझाना बुझाया मतलब सिखाया पढ़ाया, फिर बोला कि चलो समझौता करेंगे। तो हुआ उसी बीच गांधी इरविन समझौता। क्या था जी? गांधी इरविन समझौता। और उसी के साथ साथ गोलमेज सम्मेलन भी हो रहा था उधर। तो इधर ये जो गांधी जो है ना नहीं जा पाए थे, दो गोलमेज सम्मेलन में नहीं जा पाए, एक दूसरा जो हुआ था उसमें जा पाए, वो बाद में आपको बात बताएँगे, पहले इसको आप देख लीजिए। तो है क्या कि गांधी जी उन्नीस सौ तीस में ग्यारह सूत्री मांगे रखी इरविन के पास। किसके पास जी? इरविन के पास, ठीक है ना। अब जैसे कि सेना के खर्चों को कम करने का, भारतीय बंदी को छोड़ने के, रॉलेट एक्ट के जो नियम कानून है उसे मतलब हटाने का, इस तरह के अनेकों प्रतिबंध को हटाने को उसने बात की है। लेकिन क्या हुआ कि इरविन ने इसका कोई जवाब नहीं दिया, इसका कोई मतलब पॉजिटिव का और रिप्लाई नहीं दिया। इसके विरोध में गांधी जी ने दांडी मार्च, सुनिएगा ध्यान से, इसके विरोध में क्या जी, दांडी मार्च 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से स्थापित किया, जिससे प्रारंभ में 78 लोग थे। प्रारंभ में कितने लोग थे जी? 78 लोग थे, और आगे चलकर लाखों लोग भी शामिल हुए। और हुआ है क्या कि 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुँच गए। ये लोग कहाँ पहुँच गए? 6 अप्रैल उन्नीस सौ तीस कहाँ पहुँचे जी? दांडी पहुँच गए, जो गुजरात का इलाका है। और यहाँ पर उन्होंने नमक तोड़कर नमक कानून का विरोध किया, ठीक है, अंग्रेजों कानून क्या है जी, विरोध किया। और इस प्रकार आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हो जाता है। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के स्टोरी क्या थी, अगर मेन मुद्दा क्या था, कैसे लिखेंगे एग्जाम में, तो आप सबसे पहले बात यही लिखेंगे कि सबसे पहले गांधी जी ग्यारह इरविन के पास ग्यारह सूत्री मांगे रखी, उस मांगों को इरविन ने ठुकरा दिया। तो उसके बाद उस अपने मांगों को पूरा करने के लिए गांधी जी ने एक आंदोलन चला जिसका नाम था असहयोग आंदोलन। इस आंदोलन की शुरुआत साबरमती आश्रम से किया गया और साबरमती आश्रम से प्रारंभ किया गया। इसमें स्टार्टिंग में कम लोग थे, लेकिन आगे चलकर बहुत सारे लोग इसमें शामिल हो जाते हैं। दो मार्क्स में आता है, इतनी सारी बातें लिख देंगे आपको हो जाएँगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन, सॉरी। अब आगे देखिए, तो इरविन के पास ये जवाब नहीं दिया, तो इसका विरोध में गांधी जी ने दांडी मार्च 12 मार्च 1930 में साबरमती आश्रम से स्टार्ट किए। और आपका है क्या कि 6 अप्रैल 1930 में दांडी में पहुंचकर, दांडी जो गुजरात का इलाका है, यहाँ पर नमक तोड़े। क्या जी? नमक तोड़े और कानून का विरोध किया, अंग्रेजी कानून क्या जी, विरोध किया। और सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या कर दिए, प्रारंभ कर दिए। प्रारंभ में इस आंदोलन में मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन में 78 सहयोगी थे। कितने थे जी? 78। और आगे चलकर लाखों सहयोगी में बच गए। अब इस बात को जब इरविन ने देखा कि इसमें बहुत ज्यादा सैनिक है, इसे मतलब दिक्कत कर सकते हैं, हमें मतलब घात पहुंचा सकते हैं, तो इरविन ने क्या हुआ कि गांधी से मुलाकात की। और इरविन जब परेशान था भाई साहब, और गांधी जी के इरविन के बीच क्या हुआ, समझौता हुआ, जिसे गांधी इरविन समझौता कहते हैं। गांधी जी और इरविन के बीच एक समझौता हुआ, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, गांधी गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। इसको ऐसे भी पूछ सकता है, गांधी इरविन पैक्ट। पैक्ट का मतलब होता है समझौता, एमसीक्यू में। ये कब हुआ था? 15 मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। कब हुआ था जी? 15 मार्च उन्नीस सौ इकतीस को।
तो और इसके बाद क्या होता है कि मतलब समझौता हो जाती है, उसके बाद फिर मतलब या इसका सत्ता चलने लगता है इरविन का। अब इसी बीच क्या होता है ना, ध्यान दीजिए, जब ये असहयोग आंदोलन चलता है उसी बीच क्या होता है कि गोलमेज सम्मेलन होता है। गोलमेज क्या होता है कि भाई साहब गोलमेज के चारों तरफ़ प्रतिनिधि बैठे होते हैं और अपनी बातें बोलते हैं, उसे कहा जाता है गोलमेज सम्मेलन। क्या जी? गोलमेज सम्मेलन। गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? ब्रिटेन में हुआ था। क्या होता जी? ब्रिटेन में हुआ था। और उस टाइम ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम क्या था? रैमफो डोनाल्ड। क्या था जी? रैम रेजमो मैक डोनाल्ड। क्या था जी? रैमजो, रैमजे मैक डोनाल्ड था उस समय जो प्रधानमंत्री थे। अब देखिए ये गोलमेज सम्मेलन कितना बार हुआ? तीन बार हुआ, जिसमें दो में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था और क्या होते दूसरे वाला में कांग्रेस ने भाग लिया था। देखिए एक उन्नीस सौ तीस में, एक उन्नीस सौ इकतीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में। तीस वाला में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया था और इकतीस में भाई साहब कांग्रेस ने भाग लिया था, मतलब गांधी जी भाग लिए थे, कांग्रेस के पार्टी थी, ठीक है ना। और लेकिन गांधी जी के पूरे मतलब जो इनका मतलब मांग था उस मांग को पूरा नहीं किया गया, तो गांधी जी वहां खिसिया के आ गए, ठीक है, गुस्सा कर आ गए। लेकिन आपका है क्या, ध्यान दीजिए, इन तीनों आंदोलनों में, अब बत्तीस में भी नहीं लिए थे, इन तीनों आंदोलन में भारत का नेतृत्व करते हुए भीमराव अंबेडकर दलितों के लिए आपके है क्या, इन तीनों आपके गोलमेज सम्मेलन में पहुँचे थे। तो वहाँ पे इरविन ने जो आपका क्या होते हैं, जो इरविन था और फिर क्या होते हैं पीएम जो रे, रैमजे मैकडोनाल्ड थे, इन्होंने शतरंज रच दिया। पता है क्या, भीमराव अंबेडकर से बोला कि चलिए आपको उधर इंडिया में कोई कदर ही नहीं है, इतने बड़े आप पढ़े लिखे इंसान हैं। तो हुआ क्या, आपको मैं इस सम्मेलन के तहत से आपको अठहत्तर से क्या होता है इकहत्तर सीटें दूँगा। कितने सीटें दूंगी जी? इकहत्तर सीटें दूँगा, पृथक मतलब एक जगह दूँगा, इकहत्तर को एक ही जगह। तो फिर गांधी जी सो, सोचे कि अगर एक ही जगह किसी धर्म की आबादी बहुत ज्यादा हो जाती है तो कहीं ना कहीं वहाँ पर उस उनका वर्चस्व हो जाएगा और इस तरह मतलब हिंसा वाली बात जो है फिर से और ज्यादा पनपती चली जाएगी, ठीक है, लड़ाई झगड़ा और ज्यादा होगा, ठीक है, इस तरह हमारा राष्ट्रीय आंदोलन सफल ही नहीं होगा। तो ऐसे में क्या हुआ, जब मतलब एक घटना है, उस घटना को कहा जाता है पूना पैक्ट। क्या कहते हैं जी? पूना पैक्ट, यानी पूना समझौता बोल सकते हैं। पूना पैक्ट मतलब पूना समझौता। तो जब भीमराव अंबेडकर जी गोलमेज के तीसरे सम्मेलन भाग लिए, किसके लिए भाई साहब? दलितों के लिए। तो इकहत्तर सीट पृथक से, इकहत्तर सीटें पृथक सीटें जो दिए गए, इकहत्तर पृथक सीटें जो है इनको दिया गया, एक जगह मतलब बोला गया कि आपको मिल जाएगा। किसने बोला? अंग्रेजों ने। जब ये बात भाई साहब गांधी जी को पता चलता है, तो जब वहाँ से भीमराव अंबेडकर वहाँ से आए भाई साहब, आते हैं मतलब इंडिया आते हैं ब्रिटेन से, तो गांधी जी ने मतलब क्या हुआ, पहले तो गांधी जी अनशन में बैठ गए कि भाई साहब आपने मेरे साथ मतलब अच्छा नहीं किया। उसके बाद फिर मतलब गांधी जी और अंबेडकर के बीच मतलब अच्छे से बातचीत होती है और एक समझौता होता है जिसे कहा जाता है गांधी क्या कहते हैं, गांधी अंबेडकर समझौता बोल सकते हैं या पूना पैक्ट बोलते हैं। बोलते हैं जी? पूना पैक्ट। तो पूना पैक्ट की समझौता कब हुई थी? तो 26 सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस में। कब हुआ था? 26 सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस में। अब बोले ना इस समझौता के द्वारा कि गांधी जी बोले कि देखिए वो लोग आपको इकहत्तर को सीट देता था ना, हम आपको बहुत ही ज्यादा देंगे, टेंशन मत लीजिए। तो कितना सीट दिया जी? गांधी जी ने इकहत्तर सीटों की जगह पर कितना दिया जी? एक सौ सैंतालीस सीटें, लेकिन विभिन्न क्षेत्रों में। लेकिन क्या जी? विभिन्न क्षेत्र में। इस तरह क्या होगा? हिंसा से क्या होगा जी? कम होगा। और इस समझौता के बाद इन्होंने कहा क्या कि देखो जी, जितने भी मतलब दलित लोग हैं या यहूदी परिवार के लोग हैं, उन्हें आप मदद करो। कोई मतलब सब्जी लेकर ढोकर जा रहा है उसका सब्जी पहुंचा दो, कोई गैथी लेकर जा रहा है, बोरा, बोरा लेकर जा रहा है, बोरा का मदद कर दो। अब इस तरह जो मतलब दलित लोग थे उनको लगा कि मतलब नहीं, गांधी बहुत, वास्तव में बहुत गांधी महान है, ठीक है। तो गांधी जी के साथ इन्होंने मतलब समझौता कर लिया। फिर आगे चलकर गांधी जी का इन्हें एक आंदोलन के चला व्यक्तिगत सत्याग्रह। क्या जी? व्यक्तिगत सत्याग्रह। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह में प्रश्न पूछे जाते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जामों में कि सबसे व्यक्तिगत सत्याग्रह में सबसे पहला जो नेता दाखिल हुआ उसका नाम क्या था? तो विनोबा भावे। क्या जी? विनोबा भावे। फिर दूसरे नेता का नाम क्या था? तो जवाहरलाल नेहरू। और इस व्यक्तिगत सत्याग्रह को दिल्ली चलो के नाम से भी जाना जाता है। तो आपने सुना होगा एमसीक्यू में कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो सुबह क्या जी? सुभाष चंद्र बोस। तो आगे चलकर अन्य नेताओं भी इसमें शामिल हुए थे। अब आगे एक पॉइंट है भारत छोड़ो आंदोलन। ये भी कौन चलाए थे? गांधी जी। कौन? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है उन्नीस सौ बयालीस में चलाया गया था। किसके लिए विरोध में चलाया गया था? अंग्रेजों के विरोध में चलाया गया था। तो भारत छोड़ो आंदोलन अंग्रेजों के विरोध में उन्नीस सौ बयालीस में चलाया गया था। अब देखिए है क्या, ये क्यों चलाया गया? सेकेंड वर्ल्ड वार का टाइम था उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक। आपको पता है जी, उन्नीस सौ उनचालीस का उन्नीस सौ पैंतालीस तक। तो अंग्रेजों ने कहा कि मतलब गांधी जी से भी कहा, फिर अन्य नेताओं से भी कहा कि अपने भारतीय जो आपके पास सेना है उन सेनाओं को मेरे सेकेंड वर्ल्ड वार जो हो रही है मतलब ठीक है, उसमें भाग लेने को कहिए। तो गांधी जी अंग्रेजों की पूरी रामनामी कहानी जो है समझ चुके थे। ये कब समझते हैं? फर्स्ट वर्ल्ड वार में। जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो ऐसे ही अंग्रेजों ने भारतीयों का सपोर्ट लिया था, लेकिन उसके बदले भारतीयों का लूटा ही था, उसको फायदा कुछ भी नहीं दिया था। लूटने के अलावा कुछ काम नहीं किया था, टॉर्चर करने के अलावा कुछ काम नहीं किया था। पूरे सबको ही इंडियन जो है समझ चुके थे, कोई नहीं गया सेकेंड वर्ल्ड में इंडिया की तरफ से। तो उसके बाद क्या हुआ, जब ब्रिटेन को अब मतलब ब्रिटेन जो है ना आखिरी छोर पर आ गया कि भाई साहब या इधर इंडिया पर कब्जा करे उधर सेकेंड वर्ल्ड वार में जाए, तो उसने मन मतलब कैसे मन बना लिया कि नहीं जाना ही पड़ेगा। तो ये बयालीस में आपका स्टार्ट होता है, छियालीस में अंततः मतलब आपका चले जाते हैं, सैंतालीस में देश जो है आजाद हो जाती है। तो आपका है क्या भारत छोड़ो आंदोलन जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों के विरोध होता है और इसे अगस्त क्रांति भी कहते हैं। इसे क्या होता है जी? अगस्त क्रांति भी कहा जाता है।
और सुनिए, अब अंग्रेजों ने अपने इसमें भी नहीं छोड़ा था, यहाँ भी कसौटी की मदद नहीं की। इसने क्या, अंग्रेजों ने क्या किया, यहाँ पर ऑपरेशन जीरो चला दिया और अधिकतर नेताओं को जेल में बंद कर दिया कि इससे भी भारतीय नेता हमारे युद्ध में शामिल हो जाएंगे सेकंड वॉर में। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर आगे चलकर है क्या, गांधी जी को भी क्या किया, गिरफ्तार कर लिया गया और आपका आगा खां पैलेस में रखा गया। कहाँ रखा गया? आगा खां पैलेस में। लेकिन फिर ये कुछ दिन बाद रिहा हो जाते हैं और उसके बाद आपका जो देश है आजाद हो जाता है उन्नीस सौ सैंतालीस को, पंद्रह अगस्त क्या जी उन्नीस सौ सैंतालीस को। और देश का दो भागों में बंटवारा भी हो जाता है, एक इंडिया और एक क्या जी पाकिस्तान। आखिरी कर कर गांधी जी का जो है मृ-, मृत्यु हो जाती है। नोथ-, नाथूराम क्या जी गोडसे के द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। कब भाई साहब? तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो प्लीज ज़्यादा से लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जय हिंद।